नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। 31 जुलाई को Mewat में होने वाली हिंसा पे सारे न्यूज़ चैनल्स अलग अलग तरह की चर्चा कर रहे हैं, लेकिन वहाँ की सच्चाई दरअसल क्या है, आज हम बात कर रहे हैं सुरेंद्र मलिक से, जो CPIM के स्टेट सेक्रेटरी है और उन्होंने Mewat और हरियाणा के पिछले कई सालों से होने वाली घटनाओं पे अपनी नज़र रखी है। तो आइए हम देखते हैं इसके पीछे की क्या वजहें हैं और आगे का क्या रास्ता हो सकता है। खास तौर पे हमें ये देखना है कि क्या ये जो लड़ाई झगड़ा जिसकी खबरें आ रही हैं, जिसके वीडियो आ रहे हैं, ये दो समुदाय के बीच में लड़ाई है या कुछ और है। सुरेंद्र मलिक जी, जो हमने पिछले 3 दिनों से देखा है, 31 जुलाई से Mewat में अचानक हिंसा हो जाती है। लोगों का ये कहना है कि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा कुछ किसी ना किसी दिन होगा। क्या आपको ऐसा लगता है कि ये होना ही था?
निश्चित तौर पे ये अचानक तो बिल्कुल भी नहीं है, ये काफी प्री प्लान्ड है और एक दिन का नहीं है, लंबा सिलसिला है, उसी की परिणति है। इसलिए जो लोग ये कह रहे हैं कि ये होना ही था, वो सही कह रहे हैं। तो ये कभी भी हो सकता था। अब ये जिस तरह से प्रोवोकेशन या उकसावेपूर्ण जो कार्रवाइयां की गई, अभी 31 तारीख की ये तथाकथित जो ब्रिज मंडल यात्रा के नाम पे जो किया गया, वो असल में कोई धर्म से उसका कोई वास्ता नहीं है। ये पिछले कुछ सालों से बाकायदा धार्मिक आस्थाओं का प्रयोग करके या उसकी ओट में सांप्रदायिक संगठनों ने, आरएसएस के संगठित जो संगठन हैं, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल, गौरक्षा के नाम पे, लव जिहाद के नाम पे, इस पूरे इलाके में पिछले कई सालों से लगातार बहुत ज्यादा भड़काऊ हरकतें की हैं खुलेआम। और इस यात्रा से पहले भी जिस तरह के वीडियो जारी किए गए, मोनू मानेसर जो एक्यूज्ड है जुनैद नासिर की हत्या में, दो नौजवानों को जो जला करके मारा गया, उसमें वो एक्यूज्ड है, वो खुलेआम घूम रहा है, उसको संरक्षण प्राप्त है हरियाणा सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से उसको पूरा संरक्षण प्राप्त है और उसकी तरफ से वीडियो जारी किया गया, आह्वान किया गया लोगों को कि आओ बड़ी तादाद में, और हम भी आ रहे हैं पूरे तामझाम के साथ, अपनी पूरी टीम के साथ। अगले दिन सुबह भी फिर उसका एक वीडियो बताते हैं आया है कि कहा है तो आएंगे, आना ही है।
फिर एक कोई बिट्टू बजरंगी हैं, वो भी नोटोरियस इस तरह के ही हरकतें लगातार फरीदाबाद के इलाके में कर रहा है। हथियारबंद लोग हैं ये, लाइसेंस अवैध तरीके से भी, और उसने भी बहुत ही आपत्तिजनक एक वीडियो, पाली गांव से हम चले हैं, अब चलेंगे और ससुराल आ रहे हैं, तुम्हारे बहनों जीजा जो भी हैं, ये बहुत ज्यादा भड़काऊ था।
जी। जी।
और ये एक तरह से ये जो वीडियो है, इससे पहले का जो एक वातावरण जो बना था वो बहुत ही गुस्सा वहां के इलाकों में बार बार उनको ह्यूमिलिएट किया गया है। वहां बहुत सारे गौरक्षा के नाम पे हत्याएं की गई हैं, लोगों के घरों पर जा जा करके रात मुंह अंधेरे छापे मारना, तोड़फोड़ करना, उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज करवाना, ये गौरक्षा के नाम के ऊपर जो सरकार ने ही काउ टास्क फोर्स का हिस्सा बना करके इन्होंने किया है।
जी जी।
कई हिंदू महापंचायतें वहां पे, कोई करनी सेना और ये तमाम विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल के लोग, इन्होंने फरीदाबाद में, अपने नूह के इलाके में, सोना में, पटौदी में, मानेसर में अलग अलग मौकों पर अनेकों पंचायतें की और उन पंचायतों के अंदर खुलेआम आह्वान किए जा रहे हैं मुस्लिम्स के खिलाफ, उनको मारने का, उनको घरों से निकाल दो, बायकाट करो, और तमाम तरह की जितने भी उकसावेपूर्ण कार्रवाइयां हो सकती हैं खुलेआम बेरोक टोक वो होती रही हैं।
जी, मलिक साहब, लेकिन देखिए, आप दो समुदाय के बीच में झगड़ा हो गया है, वहाँ पे अनरेस्ट फैला है, लोगों का नुकसान हुआ है, लोगों की जानें गई हैं, लेकिन इस सब के पीछे जो इंसिडेंट्स रहे हैं वो आपने बताए, लेकिन आगे का रास्ता क्या है? यानी कि दो समुदाय में जब झगड़ा हो जाए, लड़ाई हो जाए, तो आगे बात कहाँ जाएगी? मतलब ये सिलसिला क्या ऐसे ही चलेगा? इसको रोका कैसे जा सकता है?
मैं आपको करेक्ट करना चाहूंगा, ये दो समुदायों के बीच का झगड़ा कतई नहीं है। पूरे Mewat के नूह के इलाके में किसी भी एक भी जगह के ऊपर किसी भी हिंदू या मुस्लिम के आपस में भाईचारा है, कोई कोई किसी तरह का दंगा फसाद नहीं हुआ है। आज भी वहां पर जो परंपरागत रूप से एक यात्रा जो ब्रिज 84 कोस परिक्रमा के नाम से जारी है, जिसमें ये इलाका नहीं आता, नूह का इलाका ब्रिज के इलाके में नहीं आता, वो उस परिक्रमा का हिस्सा नहीं है।
जी जी जी।
लेकिन Mewat का एक हिस्सा जो पलवल की तरफ का है वो इसका हिस्सा है, वो परिक्रमा जारी है और उस परिक्रमा में भाग लेने वाले लोग, उनका मुस्लिम समुदाय के लोगों के द्वारा जगह जगह उनकी उनका स्वागत किया जाता है, उनके लिए पानी का, खाने का, रुकने ठहरने का, इवन मस्जिदों के अंदर भी वहाँ जो यात्री हैं, परिक्रमा करने वाले हिंदू, वो रुकते हैं। और ये आज की बात नहीं है, ये लंबी परंपरा है पूरे इलाके के स्तर पर। इसलिए ये कहना कि ये दो समुदायों के बीच की लड़ाई है, ये बिल्कुल ठीक नहीं होगा। ये ऑर्गेनाइज्ड धर्म के नाम पे गैंग है, संगठन जो नाम लिए गए हैं, ये उनकी तरफ से पूरे हरियाणा से, अलग अलग जिलों से और हरियाणा के आसपास के राज्यों से भी ऑर्गेनाइज किया गया।
जी।
ये बाहर के लोग हैं, ये संगठित लोग हैं, ये एक समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं, ये एक राजनीति का प्रतिनिधित्व करते हैं जो हिंदुत्व के नाम पर इस देश में जगह जगह आग लगाने का काम कर रहे हैं। तो ये एक तरह से ये पेशावर लोग हैं, संगठित पेशावर लोग हैं जो धार्मिक उन्माद, नफरत पैदा करने का काम करते हैं। ये उनके खिलाफ एक प्रतिक्रिया है, जो एक प्रतिक्रिया है वहां के स्थानीय नौजवानों की तरफ से कि ये इस रूप में आप इसको देखने की कोशिश कीजिएगा। खुद नूह के अंदर भी मंदिर है, वहां पर तो कोई अटैक नहीं हुआ है,
बिल्कुल। जी।
तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये दो समुदाय का है? ये मैं फिर बार से कह रहा हूं कि ये सरकारी संरक्षण में जब से बीजेपी सत्ता में आई है, खास तौर पे तब से लेकर के हथियारबंद गिरोहों को गौरक्षा के नाम के ऊपर संगठित किया गया है, प्राइवेट आर्मी की तरह से किया गया है, जो पुलिस के साथ मिलकर के और पुलिस के बगैर भी जिनको ये इजाजत दी गई है कि वो किसी के घर में भी कभी भी बिना किसी उसके परवाह के रात में जा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
जी।
आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका किसी भी समुदाय के लोग हों, किसी भी जगह के हों, क्या उनमें कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी? ये उसी का नतीजा है।
एक ना एक दिन, वही जो आप पहले भी कह रहे थे कि एक ना एक दिन ये होना ही था, क्योंकि बार बार वहाँ पे हत्याएं की जा रही थी, बार बार वहाँ पे बाहर के लोग आके लोगों के बारे में अनाप शनाप बयान दे रहे थे।
हाँ,
और जो फरवरी में जो हत्याएं हुई जुनैद और नसीर की, उसके बाद लोगों में गुस्सा भी था। क्या ये जो सिचुएशन है ये सरकार के कंट्रोल में आ सकती थी?
जबरदस्त।
ये जो 31 को हुआ उस समय क्या मतलब कहीं ना कहीं क्या एक मंशा थी कि लोग आपस में लड़ें, इस तरह का एक माहौल पैदा हो, दूसरी चीज़ों से ध्यान बटे या कोई और मकसद हो?
आप आसानी से समझ सकते हैं कि सार्वजनिक तौर पे जो तथ्य हैं सामने आए हैं कि वहां वीडियो वायरल होता है, स्थानीय लोग प्रशासन से मिलते हैं कि ये एक वातावरण बनाया गया है, उन्हें वो कहते हैं हमें गंभीर आशंका है, यहाँ ये कुछ भी घटना हो सकती है, इसको रोकने के लिए व्यवस्था की जानी चाहिए।
जी
प्रशासन से लोग मिलते हैं, वहां का स्थानीय एमएलए खुद एक वीडियो के अंदर कहता है मैंने खुद प्रशासन से बात की है, इसके अलावा जिम्मेदार नागरिक वहां मिले हैं। आज शर्म की बात है, और ये है एक तरीका मेरे ख्याल से बीजेपी के लोगों ने अपना लिया कि मुख्यमंत्री कह रहा कि हमें जानकारी नहीं थी।
जी
अब एक तरफ तो ये डबल इंजन की बात करते हैं, डबल इंजन सरकार, यहाँ तो ट्रिपल है, जजपा बीजेपी और ऊपर मोदी जी। अब वहां राजस्थान की जो पुलिस है वो तो इस वीडियो के आधार के ऊपर नू पहुंच जाती है, और हरियाणा की सरकार, उसका मुख्यमंत्री कह रहा है कि हमें जानकारी नहीं थी, इनपुट्स नहीं थी, तमाम तरह की इनपुट्स थी, ये होने दिया गया। और मैं ये बार बार कह रहा हूं, ये पहली बार नहीं है। जब जुनैद और नासिर की हत्या की गई, जला के मारा गया, उसके बाद भी मानेसर के अंदर पंचायत होती है और सरेआम ये धमकी दी जाती है कि राजस्थान की पुलिस मोनू मानेसर को गिरफ्तार करने के लिए अगर आई तो आएगी अपने पैरों पर, लेकिन वापस नहीं जा सकेगी। कोई कार्रवाई नहीं की जाती। कौन लोग थे ये? वहां हाईवे को जाम कर दिया जाता है, लेकिन जो विक्टिम्स हैं उनके पक्ष में लोग अगर पंचायत करना चाहें तो धारा 144 लगा दी जाती है, नेट बंद कर दिए जाते हैं।
जी,
ये पोषित लोग हैं, बाकायदा सरकार के संरक्षण में इनको पाला पोसा गया है अपनी राजनीति की जरूरतों के लिए। और फिलहाल भारतीय जनता पार्टी के लिए हरियाणा में, क्योंकि उसको पता है उसकी जमीन, राजनीतिक जमीन खिसक चुकी है, they are exposed, और पूरे देश में भी ये वातावरण बन रहा है। अब ये धीरे धीरे, अब मणिपुर की घटना पूरे देश शर्मसार हुआ है,
बिल्कुल।
पूरे देश के स्तर पे आज ये फील हुआ कि ये राजनीति कहां लेकर के जाएगी। वो वही आज एक हरियाणा को भी झुलसाने का, जलाने का एक प्रक्रिया उन्होंने शुरू की। बात देश की करते हैं, लेकिन वास्तव में ये भारत की जो आत्मा है, आइडिया ऑफ इंडिया है, ये उसके ऊपर हमला है जो किया जा रहा है संगठित रूप से भाजपा सरकार के संरक्षण में किया।
सर, कल एक और विचित्र घटना हुई 2 तारीख को, 2 अगस्त को, जो कि हमने देखा कि VHP, Bajrang Dal और अलग-अलग जो हिंदुत्व संगठन है उन्होंने एक तरह से प्रोटेस्ट किए पूरे इंडिया में ये, और उन्होंने मतलब शांति के लिए प्रोटेस्ट किया। तो ये विचित्र लगा इसलिए क्योंकि उन्हीं का नाम लिया जा रहा है अभी Mewat की घटना में कि इस प्रोग्राम का आयोजन उन्होंने ही किया, लोगों को अस्त्र उन्होंने ही दिए, वो असले लेके जो आए कहीं ना कहीं किसी ने उनको पकड़ाए हैं। तो आपने भी फरीदाबाद में जाके शायद देखा कि क्या हाल है और कैसा माहौल है, आपने क्या देखा?
देखिए, हमें तो जितनी भी रिपोर्ट्स हैं अभी तक भी, कल तक भी जगह जगह प्रदर्शन हुए हैं और इनकी तरफ से ऐसी कोई शांति की अपील हमने नहीं सुनाई। अभी भी इनकी तरफ से प्रचार वही है, हिंदुओं पर हमला मुसलमानों ने, वो दो संप्रदायों के बीच में जो किया जा रहा है, और अलग अलग जगहों पे जो मुस्लिम्स हैं, कोई माइग्रेंट हैं, उनकी झुग्गियां जला दी गई हैं, उनकी दुकानें तोड़ दी गई हैं, कहीं रेहड़ी तोड़ दी गई हैं। अलग अलग जगह पे ये घटनाएं हुई हैं। फरीदाबाद में भी इन्होंने कोशिश की, हालांकि प्रशासन थोड़े लोग थे, 40-50 लोग थे ये, ऐसे आवारा किस्म के नौजवान, नशेड़ी टाइप के जैसे बता रहे थे वहां पे, तो वहां से उनको खदेड़ दिया। लेकिन पलवल में कुछ घटनाएं हुई हैं, वहां पर भी लोगों ने यही बताया, मुट्ठी भर लोग हैं, आते हैं और इस तरह की वारदात करके चले जाते हैं, और पुलिस कई बार मूक दर्शक बनी रहे, कुछ उनके खिलाफ हो नहीं रहा।
जी। इन सारी चीजों में जो आम हिंदू है, मतलब जो आम नागरिक है, चाहे हिंदू हो या मुसलमान, पर इन लोगों की टारगेटिंग तो हिंदुओं की तरफ ही है, क्या वो पिसता जा रहा है या गुमराह हो रहा है, आपको क्या लगता है?
तो ये निश्चित तौर पे मतलब पिस तो रहा ही है, क्योंकि जो वास्तविक जो मसले लोगों के हैं आज, वो भयंकर संकट है। आज हरियाणा में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है, खेती संकट में है।
जी।
हरियाणा का 12-13 जिले आज बारिश से और बारिश से कम बल्कि जो फ्लडिंग हुई है पानी से, पीछे से नदियों के नालों के तटबंध टूटने से बहुत बड़े इलाके में फसलें खराब हो गई हैं, घरों में पानी भर गया, मवेशियां मर गई, पशु चारे की कमी है, लोगों के घर टूट गए हैं, क्रैक आ गए हैं। शिक्षा के स्तर के बहुत, अब उनकी जितनी गिनती करो, भयंकर रूप से लोग परेशान हैं। और ऐसे में ये जो मसला जो बनाया जाता है, उसमें अफसोस की स्थिति ये है कि जितना भी हमारा तथाकथित मीडिया, गोदी मीडिया, वो भी इन ताकतों के साथ इसी प्रचार में 24 घंटे लगा रहता है। तो एक सेक्शन जरूर उससे प्रभावित होता है, भावनाओं के स्तर के ऊपर जिस तरह का प्रचार किया जाता है। लेकिन साथ ही एक एहसास हरियाणा के लोगों में ये पैदा होने लगा है कि ये कौन लोग, 13 महीने तक किसानों का आंदोलन चला अपनी खेती बचाने के लिए, दिल्ली के बॉर्डर्स के ऊपर बैठे रहे, रात दिन बारिश में, सर्दी में, गर्मी में लोग मर गए, शहादतें हुई सैकड़ों की संख्या में। कहाँ थे ये तथाकथित हिंदुत्ववादी संगठन? क्या कर रहे थे ये बजरंग दल के लोग, विश्व हिंदू परिषद के लोग, आरएसएस के लोग? तब वो उनको खालिस्तानी कह रहे थे, उग्रवादी कह रहे थे, हरियाणा पंजाब के लोगों को लड़ाने की राजनीति कर रहे थे, ये जाटों को गैर जाटों के बीच में बांटने का काम कर रहे थे। हमारे यहाँ की लड़कियां, और जिन्होंने देश का नाम रोशन किया, पहलवान लड़कियां,
जी।
वो दिल्ली में बैठी रही यौन हिंसा के खिलाफ। भाजपा का ही नेता एमपी जो आरोपी है,
जी।
इस तरह से उनको घसीटा गया बाल पकड़ करके, सारे देश ने देखा।
जी।
तो इनकी उस समय पे इनकी कोई आत्मा नहीं जागी, किस तरफ खड़े थे ये लोग उस समय पे भी? एक तरफ तो जब ये मेडल जीत कर आती हैं, देश की शान होती है, हमारे घर की बेटी है, देश की बेटी है, और ये फिर जाट बना दी गई। तो ये एहसास लोगों पे पैदा हो रहा है, लोग जान रहे हैं, लोग ये भी समझ रहे हैं कि ये चुनाव से पहले बीजेपी के लोग पिछली बार भी ऐसे ही धोखा किया था, पुलवामा रचा गया था। ऐसे आम आदमी बात कर रहे हैं कि पुलवामा रचा होने दिया गया था, अब की बार भी चुनाव से पहले ये कुछ कर सकते।
आप कह रहे हैं कि लोग आमतौर पे ऐसा मानने लगे हैं कि पुलवामा रचा गया।
ऐसा बड़ी संख्या में, क्योंकि यहाँ के हमारे फौजी हैं जिन्होंने शहादतें दी हैं, ये लोग क्या जाने उन घरों का पीड़ा जिनके बेटा बेटी शरद पे जाकर के जो अपनी जानें गंवाते हैं, और उनके साथ क्या सलूक किया गया कि वो उनके लिए क्या देश में हवाई जहाज नहीं उपलब्ध था? प्रधानमंत्री के लिए तो स्पेशल करोड़ों हजारों करोड़ रुपए लग जाते हैं, हमारे सैनिकों के लिए कोई जम्मू से लेके जमावड़ा था, मौसम खराब था, वहां की सीआरपीएफ ने रिक्वेस्ट की थी कि सड़क के रास्ते से जाना ठीक नहीं होगा। ये आज आम लोगों के बीच में है, सबको पता है कि ये होने दिया गया और इसके पीछे राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश थी जो उठाई गई। ये धोखा हरियाणा के लोग खास तौर पे ये महसूस कर रहे हैं कि हमारे साथ ये धोखा हुआ, हमारे सैनिकों के नाम पर, उनकी शहादत के नाम पर हमारी भावनाओं का दोहन किया गया। ये एक एहसास हरियाणा के अंदर पैदा हुआ है।
क्या उनको ऐसा ही एहसास Mewat और गुड़गांव तक आने वाली जो पिछले दिनों की हिंसा है उसके बारे में भी ऐसा कुछ एहसास आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है?
आप जरूर पाएंगे कई किसान नेताओं में, मैं कह रहा हूं इंडिविजुअल लोग भी, एक तो संगठन है, संगठनों की तरफ से भी, संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से, and there are many people, बहुत ही साधारण किसान कार्यकर्ताओं की तरफ से ऐसे वीडियो जारी किए गए कि हम जब आंदोलन कर रहे थे तो ये हमारे मुस्लिम भाई हमारे साथ वहां बैठे थे, हमारी मदद कर रहे थे, हमारे लंगर पानी की व्यवस्था कर रहे थे, और ये जिन्होंने ये दंगाई जिन्होंने ये किया है, हरियाणा को शर्मसार किया है जिन्होंने, ये जो आज हिंदू के ठेकेदार बन गए, कहाँ थे ये लोग जो सरहद के ऊपर बैठे थे किसान?
जी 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 जी।
वो बहुमत कौन था, इनकी खेती के ऊपर हमला था, वो हिंदू ही तो थे, वो सिख भी थे, लेकिन ये कहाँ थे? ये वीडियो, और इसलिए वो ये अपील कर रहे हैं कि अपने बच्चों को बचाओ, इन अपराधियों के हाथों में ना जाने दिया जाए। हमारे नौजवानों को जिस समय के ऊपर, क्योंकि सेना के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर यहाँ से नौजवान जाते हैं, वो तैयारी कर रहे थे, उन्होंने कुछ परीक्षाएं और फिजिकल पास भी कर रखा था, और अचानक एकदम से यह आया कि उनकी भर्ती रद्द और आगे से ये अग्निवीर सेना की भर्ती भी कैजुअल होगी। तब ये कहाँ थे? हमारे नौजवान यहाँ आत्महत्या कर रहे थे। दो हरियाणा के नौजवानों ने जैसे ही ये खबर आई आत्महत्या की, जो इस बात की उम्मीद बैठे थे कि सेना में जाने की भर्ती की तैयारी कर रखी थी, भर्ती आएगी, लेकिन उनको आखिरकार ना उम्मीद होकर के अपना जीवन खत्म करना। तो मैं कह रहा था ये एक एहसास है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें इस बात से बिल्कुल भी बेखबर नहीं रहना चाहिए कि जो सांप्रदायिकता का जिस तरह का सरकार के संरक्षण में, गोदी मीडिया की सपोर्ट से, कॉरपोरेट के फाइनेंसिस से, ये सब लोग जो चला रहे हैं, ये कहां से पैसा आता है, ये इनके पास इतनी गाड़ियां, वेपन, ये सब ऑर्गेनाइज जो किया गया है, तो ये सारा का सारा इसका प्रभाव कुछ तबकों में जरूर पड़ता है। और ये छोटे छोटे नौजवान, खासतौर पे कम उम्र के नाबालिग, उनको विशेष तौर पर निशाना बनाते हैं आगे। तो इस रूप में पूरे हरियाणा के लोग इस बात को लेकर के चिंतित हैं और हम सब का ये दायित्व बनता है। यहाँ की ज्यादातर राजनीतिक पार्टियों ने, जो भी सेकुलर डेमोक्रेटिक पार्टीज हैं, उन्होंने भी, बहुत सारे नागरिकों ने अपने स्तर के ऊपर भी प्रशासन से मिले हैं, गए हैं, अपने मुस्लिम भाइयों को भरोसा दिलाया है कि हम आपके साथ हैं। प्रशासन को कहा है कि इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी बनती है। तो एक तरफ तो ये चंद लोग हैं, हर जगह आप पाओगे कहीं 40 लोग हैं, कहीं 50 लोग हैं, ये जो प्रदर्शन करने वाले लोग कहीं जाके कुछ वारदात कर रहे हैं, कुछ मोटरसाइकिलों पर आते हैं, कायरों की तरह से हमला करके चले जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन वो नागरिक भी हैं जो इकट्ठे होकर के अपने अपने शहरों में प्रशासन से मिल रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हरियाणा को मणिपुर नहीं बनने देंगे, इसको रोका जाए। ये भी एक नागरिकों का एक हिस्सा है और ये चिंता बनी है। जिस दिन ये घटना घटित हुई 31 तारीख, हमारे राज्य का होम मिनिस्टर जिसकी ये जिम्मेदारी है, वो सार्वजनिक तौर पे एक बयान देता है कि 4-5 हजार लोग मंदिर में हॉस्टेज बना रखे, बंधक बना रखा है, हिंदुओं को बंधक बना रखा है हथियारबंद लोगों ने।
जी। जी। जी।
ये उस मौके के ऊपर आप अंदाजा, आप सोच सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं, एक ऐसे वातावरण में राज्य का गृह मंत्री जब ये बात बयान देता है, इसका क्या असर पड़ा होगा। इसी की परिणति है जो सोहना में, गुड़गांव में जो घटित हुआ है। तो एक तरह से सरकार स्थिति को नियंत्रण में लाने की बजाय स्थिति को बिगाड़ने में अपना योगदान, आग में घी डालने का काम, जबकि सच्चाई यह है उसी मंदिर का पुजारी उसने मीडिया को अपने रिपोर्ट दिया है कि कोई बंधक नहीं बना रखा था, वो तो भगवान की शरण में थे। और क्योंकि इस समय के ऊपर श्रद्धालु इस मौसम में ज्यादा आते हैं, उस दिन यात्रा की वजह से ज्यादा हो गए थे बाहर, क्योंकि माहौल खराब हो गया तो वो यहाँ आराम कर रहे थे। तो वो पुजारी मंदिर का खुद कह रहा है कि ये नहीं है, लेकिन गृह मंत्री, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कितना गैर जिम्मेदाराना। और यही है वो तालमेल सरकार का और इन लोगों के बीच का जो हमारे वातावरण को, हरियाणा के को बिगाड़ना चाहता।
सुरेंद्र मलिक जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक के साथ बात करने के लिए बहुत शुक्रिया। मुझे लगता है आपने दो बहुत अहम बातें कही हैं कि इसे जो भी Mewat में हुआ है, उसके आसपास गुड़गांव में हुआ है, उसे हिंदू मुस्लिम या दो संप्रदायों के बीच में झगड़े के रूप में ना देखा जाए, इसे देखा जाए एक प्रयोजित हिंसा के रूप में जो कि सरकारी गुंडे जिसे कहते हैं उन्होंने करा है, उनके खिलाफ जिनको उन्होंने कई सालों से टारगेट कर रखा था। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत आपका भी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।